नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh. मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का, जिसमें आज बात 2024 के घमासान की और बीजेपी के मेगा प्लान की। जी हां, मिशन 2024 के लिए तैयार है और इसके लिए एक प्लान भी बनकर तैयार है, यानी लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी की रणनीति पूरी तरह से तैयार है। लोकसभा चुनाव की तैयारी में बीजेपी जुट गई है, उधर congress अपनों को मनाने में व्यस्त है। ऐसे में बीजेपी का मेगा प्लान तैयार है और बूथ लेवल तक बीजेपी संगठन को मजबूत करने में लगी हुई है। बीजेपी का फोकस फिर से सत्ता में वापसी करने पर है, तो उधर congress में मची हुई है भगदड़। नेताओं की नाराजगी मुखर होकर सामने आ रही है। हाल ही में kamalnath की भी नाराजगी नजर आई। ऐसे में सवाल ये उठता है कि लोकसभा चुनाव के लिए कौन कितना तैयार है। congress नेता अपने आप को पूरी तरह से तैयार रहने की बात कह रहे हैं, तो उधर बीजेपी का दावा है कि फिर से एक बार कमल खिलेगा।
जिस तरह के पिछले दो महीने की ये सरकार रही है, दो महीने में ही इनकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। जो भी इनने वादे करे हैं वो वादे पर खरे नहीं उतर रहे हैं। जो भी स्कीमें इनने चलाई थी, चुनाव के अंदर जनता को लोभ लालच जो दिया था वो बिल्कुल एक तरह से फेल हो चुका है।
आगामी लोकसभा चुनाव में तो जन जन के बीच में जाना है नेतागणों को, और भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार की जो उपलब्धियां हैं उनको हमको जनता के बीच में बताना है, जिस तो उसी को लेकर के हम जा रहे हैं। और निसंदेह भारत की भगवान रूपी जनता, मध्य प्रदेश की भगवान रूपी जनता भारतीय जनता पार्टी को 370 जो धारा हटाई है, 370 का सीटों से विजयश्री प्राप्त करके तिलक लगाएगी।
तो दोनों ही पार्टियों के अपने अपने दावे हैं, लेकिन फैसला जनता को करना है, वो किसके साथ है, जनता का जनादेश किसको मिलेगा, ये तो चुनाव के नतीजे ही बताएंगे। महाडिबेट के सवाल क्या है, उन सवालों पर एक बार डाल लेते हैं नजर। बड़ी स्क्रीन पर आपको दिखाएंगे। पहला सवाल है, बीजेपी का मेगा प्लान दिलाएगा क्या सत्ता की चाबी? ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल क्या है, ये वो भी देख लेते हैं। congress में एकजुटता का दावा कितना कारगर रहेगा congress के लिए, ये है आज की महाडिबेट का दूसरा सवाल। तीसरा सवाल क्या है वो देख लेते हैं। लोकसभा का रण किसमें कितना है दम। तो आज की जो महाडिबेट है वो इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी। इन सवालों के जवाब हम अपने पैनलिस्ट से ढूंढने की कोशिश करेंगे, उनसे तलाशेंगे और कौन कौन हमारे पैनल में है आज उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। हमारे साथ congress का पक्ष रखने के लिए congress की तरफ से प्रवक्ता है स्वदेश शर्मा जी, बीजेपी प्रवक्ता हैं अजय धवले जी, यश भारतीय हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, रविंद्र दुबे हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं, आलोक वत्स हैं राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर आपको टीवी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। पहला सवाल धवले जी आपसे है, आपकी पार्टी तो यहाँ एक के बाद एक तैयारियों में लगी हुई है, क्लस्टर प्रभारी चेंज कर दिए गए और गांव चलो अभियान छेड़ दिया गया, साथ ही दरवाजे भी खोल दिए गए दूसरी पार्टी के नेताओं के लिए, खास तौर पर congress के लिए।
देखिए अपर्णा जी, हम, हाल ही में हमारा राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ है भारतीय जनता पार्टी का, और उस राष्ट्रीय अधिवेशन में हमारे प्रधानमंत्री जी ने साफ तौर पे कहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस देश में राजनीति नहीं राष्ट्रनीति करने के लिए जन्मी है। और वास्तव में विगत 10 वर्षों में आप जिस प्रकार से आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार के कार्य देखें या विगत 20 वर्षों से मध्य प्रदेश सरकार में भारतीय जनता पार्टी की आ, सरकार है, उन कामों को आप देखेंगे तो आपको ये दिखेगा कि राष्ट्र सर्वप्रथम, देश हित, समाज हित, इन मुद्दों को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने काम किया है। 10 वर्षों पर पहले जब भारतीय जनता पार्टी को भारत की सरकार भारत में शासन करने का अवसर मिला था, उस समय ये देश ग्यारहवीं सबसे बड़ी इकोनॉमी थी, आज पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी थी। उस समय एक ट्रिलियन की इकोनॉमी हुआ करती थी, आज थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है।
हम्म।
विगत 10 वर्षों में आप देखेंगे कि हर विकास के आयामों को भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने छुआ है, नित नए प्रयोग किए हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गरीब कल्याण के इतने कार्य किए हैं जो विगत सात सत्तर वर्षों से नहीं हुए थे, सात दशकों से जो काम हुए नहीं थे, इन दस वर्षों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वो काम किए। और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने देश को जो जो गारंटियां दी है उन गारंटियों को पूरा किए।
अच्छा।
आज ही देखेंगे, आज जम्मू में आईआईएम का जो शिलान्यास का कार्यक्रम हुआ है और प्रधानमंत्री जी ने 2014 में ये संकल्प लिया था जम्मू में जाकर कि जम्मू के भी नौजवानों को आईआईएम की सौगात मिलनी चाहिए। आज उसी कार्यक्रम की सौगात की।
हाँ।
तो विगत दस वर्षों में ऐसे अनेकों उदाहरण हैं जिनका प्रधानमंत्री जी ने शिलान्यास किया और उनका उद्घाटन भी किया। तो हम वो सरकार है जिन्होंने वास्तव में कोई संकल्प लिए थे, उन संकल्पों की पूर्ति की है। आज आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी संगठन के तौर पे भी 365 डेज और 24/7 काम करने वाला इकलौता देश का दल है और विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल ही। इसलिए आप देखेंगे पूरे वर्ष भर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के पास में संगठन की दृष्टि से कार्यक्रम आते जाते हैं। अभी हाल ही में हमने गांव चलो अभियान एक सक्सेसफुली कंप्लीट किया है जिसमें हमारे
नहीं, मुझे लेकिन एक बात समझ नहीं आती कि इतना सब कुछ आपकी पार्टी कर रही है, आपकी सरकारें कर रही हैं, तो फिर आखिरकार दूसरों के दरवाजे क्यों खोलने की नौबत आ गई है यहाँ पर? ये सवाल का जवाब मैं लूंगी आगे भी आपसे। स्वदेश शर्मा जी, ये बताइए, उनकी रणनीति जो है वो तो साफ है कि उनकी नजर अर्जुन की तरह जीत के लक्ष्य पर है, उसको पाने के लिए वो हर तरह से जुट गए हैं। congress में जो बिखराव है उसको लेकर सवाल यह भी उठ रहा है कि बहुत बड़ा संकट इस समय congress के सर पर है, लेकिन राहुल गांधी है कि वो न्याय यात्रा निकालने में लगे हुए हैं, अपने लोगों को न्याय दिला नहीं पा रहे, लेकिन उनकी यात्रा रुक नहीं रही।
अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने जिस तरह से अभी कहा है कि हम राजनीति करते हैं, हाँ ये राजनीति इसकी ये राजनीति है कि अग्निवीर लाओ और चार साल बाद रिटायर करके घर भिजवा दो उन्हें। ये राजनीति करते हैं, शहादत पर एक वोट मांगते हैं माननीय प्रधानमंत्री महोदय। ये राजनीति करते हैं, प्रभु राम पर राजनीति करके वोट मांगते हैं। ये राजनीति करते हैं धारा 370 पर, ये राजनीति करते हैं तीन तलाक पर, ये राजनीति करते हैं हिजाब पर। ये राजनीति इस पर नहीं करते कभी कि दो करोड़ रोजगार का जो वादा किया था माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने, उसे पूरा किया जाए। माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने कहा था काला धन वापस लाके हर व्यक्ति के खाते में पंद्रह लाख डाल दिया जाए। इस पर राजनीति नहीं करते, इस पर बात भी नहीं करते, न इसमें सुनते हैं किसी की। इनका लक्ष्य रहता है कुर्सी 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 कुर्सी, फिर कुर्सी। यहाँ तक कि चंडीगढ़ में अगर वो एक मेयर के चुनाव था, उस मेयर के चुनाव में माननीय उच्चतम न्यायालय को, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को हस्तक्षेप करना पड़ा। हस्तक्षेप करने के बाद जब कार्रवाई हुई। अब ये महाचुनाव की बात कर रहे हैं, लोकतंत्र का सबसे बड़ा महापर्व है लोकसभा चुनाव। इस लोकसभा चुनाव में इनकी पारदर्शिता, इनकी ईमानदारी कैसे साबित हो सकती है? मशीनों में गड़बड़ी कराने का काम ये करते हैं, धन बल ये करते हैं, ईडी, सीबीआई, आईटी, इन सब का उपयोग ये करते हैं, दूसरे लोगों की पार्टियों को तोड़ने का काम उनको आईडी और सीबीआई।
नहीं तो आप क्या करते हैं ना, ये भी तो सवाल है ना कि congress क्या कर रही है ऐसे वक्त में।
सुन लीजिए, congress ने congress ने अपर्णा जी बिल्कुल स्पष्ट सी बात है, congress ने देश की आज़ादी से लेकर अब तक कुर्सी के लिए नहीं, देश के लिए काम किया है। देश पर मर मिटे हैं, चाहे हमारे इंदिरा जी हों देश के लिए कुर्बान हुई, राजीव जी देश के लिए कुर्बान हुए, नेहरू जी देश के लिए चौदह वर्ष जेल में रहे देश की आज़ादी की लड़ाई में। इन्होंने कभी एक उंगली कटा के भी शहीद होने का ड्रामा किया हो तो बता दें। अब रहा सवाल इस बात का कि हम सत्ता में नहीं आ पाए हैं, ये 2024 का जो चुनाव है ये तय कर देगा, भले ही आप कितनी भी गड़बड़ियां कर लें, लेकिन अब जब जुटेगा इंडिया, लड़ेगा इंडिया और जीतेगा इंडिया। जब जब इंडिया लड़ा है,
लेकिन रहेगा इंडिया, सवाल तो ये है, आपका अलायंस रहेगा?
अलायंस जो जो भारतीय जनता पार्टी की इस निकम्मी सरकार से दुखी है देश का आवाम, वो सब और जो संगठन इससे दुखी है, परेशान है, निश्चित रूप से वो सब इनको हराने के लिए एक साथ खड़े हो जाएंगे। तभी तो मैंने कहा है, जुटेगा इंडिया तो लड़ेगा इंडिया, और लड़ेगा इंडिया तो जीतेगा इंडिया। और जब जब इंडिया लड़ा है तो गोरों को भी भगाया है और भाजपा को भी भगाने की बारी है।
जी ठीक है, आप ही के अलायंस के अब तक के साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, समाजवादी पार्टी की ओर से प्रवक्ता है यश भारती जी। यश भारती जी, घूम फिर के वही सवाल यहां पर मैं आपसे भी पूछ रही हूं। यूपी में अभी तक हाँ है, बातचीत हो रही है, हम साथ हैं, हम साथ रहेंगे, ये सब कुछ चल रहा है। congress के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे हों, दूसरे प्रवक्ता हों, वो सब कह रहे हैं, लेकिन वहां आपकी पार्टी धड़ाधड़ उम्मीदवारों के नाम अनाउंस कर रही है। चल क्या रहा है?
देखिए अपर्णा जी, दो बातें हैं। एक तो जो आपने सवाल यहाँ रखा है, विषय जो रखा है उसका है, और दूसरा आपने जो मुझसे सवाल किया। हम राजनीतिक पार्टी हैं, चुनाव में उतरेंगे, चुनाव में प्रत्याशी चुनाव लड़ता है, चुनाव चिन्ह रहता है दल का, और सब लोग संगठन चुनाव लड़ता है। तो हम अपने प्रत्याशियों के नाम घोषित कर रहे हैं, जिन पे कोई मतभेद नहीं है, कोई बात नहीं, जिन पे चर्चा होती जा रही है, हम बात करते रहे। उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन में हम सबसे बड़ा दल है, तो हम उसकी भूमिका में हैं। जो सहयोग की बात हो रही है उन पे आगे बात चलती रहेगी और समय रहते हुए आपको बता दी जाएगी, कहीं कोई विवाद है नहीं। लेकिन एनडीए अगर जो भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, अनुशासित पार्टी होने का दावा कर रही है, अभी तक तो एक भी प्रत्याशी घोषित नहीं कर पाई पूरे देश भर में। दूसरी, भारतीय जनता पार्टी के हमारे साथी जो अभी बिल्कुल धारा प्रवाह बोलते चले जा रहे थे, जो रट के आए थे वो बोलते चले जा रहे थे। वैसे ही इनका घोषणा पत्र है कि केवल रट करके बोल देना है, चुनाव में बोल दिए जाते हैं, इनके नेता बाद में बोल देते जुमले थे, जुमले बोल दिए हैं। धरातल पर स्थिति यह है कि ये ना आशा आशा कार्यकर्ताओं को तनख्वाह दे पा रहे हैं तीन तीन छह महीने से, ना मनरेगा के मजदूरों को पैसे दे पा रहे हैं तीन तीन छह छह महीने से, ना इंदौर नगर निगम में, जिसको ये इनाम के तौर पे बताते हैं कि स्वच्छता अभियान का देश का सबसे स्वच्छ शहर है, लेकिन नगर निगम कर्मियों को तनख्वाह नहीं दे पा रहे। और भारतीय जनता पार्टी के चुने हुए महापौर जो है वो वहां सदन में बोलते हैं कि लाडली बहना योजना के कारण हम तनख्वाह नहीं दे पा रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी की नीति रीति के कारण लोगों को तनख्वाह नहीं मिल रही, परिवार परेशान है, बेरोजगार युवा सड़क पे उतरा हुआ है। कल ही एक बड़ा आंदोलन इंदौर शहर के अंदर हुआ, जिस तरीके से पेपर लीक हो रहे हैं, परीक्षाएं निरस्त हो रही हैं, समय पे परीक्षाएं नहीं हो रही, परीक्षाएं हो रही हैं तो परिणाम नहीं आ रहे हैं। जो प्रवेश परीक्षाएं लेने वाली एजेंसी है उसका तीन तीन बार नाम बदल दिया, लेकिन घपले खत्म नहीं हो रहे, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो रहे। जैसे हरदा फैक्ट्री में देखने को मिला, गुना की बस एक्सीडेंट की के बाद देखने को मिला, तो लगातार घटनाओं के बाद इनका भ्रष्टाचार उजागर हो रहा है। नहीं तो लीपा पोती और छुपाने में ये पूरी कोशिश कर रहे हैं, कहीं भी कोई बात छुप नहीं पा रही है।
हम्म।
अब सवाल उठता है <coughs> ये डिलीवर क्या कर रहे हैं? फिर सत्ता में आ जाए, हम मान लेते हैं चौबीस में ये सत्ता में आ जाएंगे, जनता को क्या दे रहे हैं? झूठी बात है। तीन सौ सत्तर से क्या लाभ मिला, एक लाभ बता दे। अब तो दो साल के करीब हो चुके हैं, एक लाभ बता दे कि तीन सौ साल खत्म हो से। लद्दाख के अंदर लद्दाख की जनता सड़क पर उतरी हुई है कि हमें क्यों जो वादे किए थे विधानसभा चुनाव में भी और लोकसभा चुनाव में भी, जो घोषणा पत्र में है भारतीय जनता पार्टी का अभी तक लागू क्यों नहीं कर पाई। तो झूठा पत्र जो है इनका घोषणा पत्र, जिसको ये नए नए नाम से घोषणा करते रहते हैं, वो इन्हीं को घोषणा करना है।
ठीक है।
जनता तो इनको सत्ता में बैठा चुकी है।
धवले जी शॉर्ट में आंसर दीजिए ताकि मैं बाकी मेहमानों को भी शामिल कर लूं।
जी जी अपर्णा जी, वो दल भारतीय जनता पार्टी से प्रश्न पूछ रहा है जो मध्य प्रदेश में भी चुनाव में आता है, लेकिन हर बार नोटा से भी कम वोट लेके जाता है।
अरे तो उससे दिक्कत क्या है?
जो समाजवादी पार्टी से, जो समाजवादी पार्टी लद्दाख की बात करती आ रही है, लद्दाख में मुझे लगता है कि यह समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश के बाहर अगर किसी एक राज्य में स्थापित हुई है तो ये मुझे बता दे।
चुनाव ना लड़े, आपको भी नोटा से बहुत कम वोट मिलते हैं कई जगह पे। अरे ये बताइए कि आप, अपर्णा जी, पहले मेरी आपत्ति है, ये लोकतंत्र पे हमला क्यों करते हैं? चुनाव लड़ने वाली पार्टी पे हमला क्यों करते हैं?
लोकतंत्र में हमले की बात वो दल कर रहे हैं जहां चाचा
अच्छा ठीक है, ठीक है,
सवाल इसने चुनावी
भतीजा
लड़िए मत, लड़िए मत।
घोषणा पत्र का किया है,
और भतीजे के बेटे ये
देखिए खांस आप भी रहे, खांसी
नहीं लड़ नहीं रहे।
सारे लोग चुनाव लड़ते हैं।
मुझे भी हो रही है, तो फिर लड़ते नहीं है।
ये ये लोग ये लोग ये ये लोकतंत्र को अपमानित करने वाले सवाल इस पे आपत्ति है।
नहीं नहीं, और धवले जी देखिए, हाँ, चाहे किसी को वोट मिले या ना मिले, लड़ने का अधिकार तो हमारे देश में हासिल है ना हमें, तो लड़ने दीजिए उन्हें, चुनाव लड़ने का अधिकार तो उनकी पार्टी को है ही।
जी बिल्कुल, लेकिन लेकिन अपर्णा जी, देश की जनता, देश की जनता अपने देश की जनता अपने वोट के माध्यम से बता देती है कि कौन सी पार्टी पर विश्वास
जी
तभी तो आपसे सवाल कर रहे हैं कि आप जो वादे करके आते हैं उस पर उस पर बात।
करना है और कौन सी पार्टी पर विश्वास नहीं करना है। दो दो चुनाव हो गए हैं, दो चुनाव हो गए उत्तर
लद्दाख में
नहीं नहीं नहीं
प्रदेश में,
जनता सड़क पे क्यों है जवाब
नहीं यश भारतीय
उत्तर प्रदेश में दो
दीजिए।
जी, क्या हो गया आज आपको?
चुनाव हो गए हैं,
आप तो ऐसा बिहेव नहीं करते ना, आप थोड़ा संयमित रहिए।
नहीं नहीं, ये जवाब
सवाल पूछा आपने,
उत्तर प्रदेश में
ये जवाब कैसे दे रहे हैं?
जवाब सुन लीजिए आप,
दो चुनाव हो गए हैं। इन
जवाब तो दें, ये जवाब
जवाब
नहीं,
देना, गुमराह क्या कर रहे
सुन लीजिए।
उत्तर प्रदेश में इनका
हैं?
भूमिका आपने बांधी, भूमिका वो भी बांधेंगे ना।
दल, मध्य प्रदेश की बात छोड़ दीजिए।
जी, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में इनका दल दो चुनाव से जिस प्रकार मुंह की खानी पड़ रही है, तो देश की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता, मध्य प्रदेश की जनता, लद्दाख में भारतीय जनता पार्टी का सांसद है।
ये जवाब है अपर्णा जी, ये जवाब है। लद्दाख की जनता सड़क पे क्यों है? मध्य प्रदेश के बेरोजगार युवा इंदौर में सड़क पे क्यों है?
आपके, आपके, आपके ज्ञानवर्धन के लिए बता दूं, भारतीय जनता पार्टी का सांसद है,
उसका जवाब यह है कि हम उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ते, ये जवाब है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
भारतीय जनता पार्टी का
धारा
ठीक है, दोनों कोई
सांसद है।
370 से क्या फायदा हुआ, ये हमारे हमारी राजनीतिक पार्टी की हैसियत से इनका वो है।
नहीं, अब मैं आगे बढ़ रही। रविंद्र दुबे जी, रविंद्र दुबे जी, रविंद्र दुबे जी, बड़ी बात यह है यहां पर मजबूत विपक्ष का होना एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए जरूरी होता है, लेकिन ऐसी स्थिति में जब सरकार और खासकर सत्तासीन बीजेपी की नजर लगातार हर चुनाव को जीतने में है, चाहे आप बात करें वोट प्रतिशत बढ़ाने से लेकर हो, योजनाएं शुरू करने से लेकर हो, या क्लस्टर लीडर्स चेंज किए गए, गांव चलो अभियान शुरू किया गया, बूथ मैनेजमेंट, सब कुछ जमीन पर पूरी तरह से अपने वर्कर्स को एकजुट करने की कोशिश बीजेपी की यहां पर है। लेकिन दूसरी तरफ जो विपक्ष है उसमें बिखराव ही बिखराव दिख रहा है। और बड़ी बात तो यह है कि हर जानकार ये कह रहा है कि उस बिखराव को समेटने के लिए भी कोई लीडरशिप दिखाई नहीं दे रही है, कोई इच्छा शक्ति नजर नहीं आ रही है।
देखिए अपर्णा जी, लोकसभा चुनाव को ये ऐसा नहीं है कि अंतिम पंद्रह दिन में जीता जा सके। प्रत्याशियों के लिए पहले से तैयारी करना पड़ेगी। आठ आठ विधानसभा है मध्य प्रदेश में, लगभग आठ विधानसभा एक लोकसभा सीट में सीट के अंतर्गत आती है। दो विधानसभा ऐसी हैं जहां सात सीट आती है, लेकिन सात विधानसभा के क्षेत्र में जाने के लिए उतना समय देना पड़ेगा, लेकिन विपक्षी तैयारी नहीं दिख रही है। भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन है वो बूथ लेवल पे काम कर रहा है। अभी हम सबको पता है कि उनके पन्ना प्रभारी तीस वोटर पर एक पन्ना प्रभारी काम कर रहा है। इसी बूथ मैनेजमेंट से ऐसा कहते हैं कि विधानसभा का चुनाव उनने जीता है। और देखिए लगातार वो अपनी योजनाओं का प्रचार प्रसार घर घर पहुंचा रहे हैं, लेकिन विपक्ष जो विपक्ष का काम है, यहाँ पर मुख्य रूप से विपक्षी दल congress है, उसका संगठन थोड़ा सा भी हताशा और निराशा में इसलिए है कि देखिए पहले विधानसभा चुनाव हारे, फिर जो kamalnath एपिसोड हुआ उससे थोड़ा सा और डेंट लगा कार्यकर्ताओं में थोड़ी सी हताशा देखने को मिली। अब नया अध्यक्ष बन गया, नेता नया युवा प्रति, नेता प्रतिपक्ष बन गया, लेकिन उसकी तैयारियों का या उनकी प्लानिंग का अभी कोई खास वजूद दिख नहीं रहा है। वो अभी भी दिल्ली की ओर देख रहे हैं कि वहां हाई कमान से क्या निर्देश आएगा, जबकि उन्हें मध्य प्रदेश में इतने मौके मिल रहे हैं, चाहे वो हरदा की घटना हो या अन्य घटना है। देखिए कलकत्ता में जिस तरीके का एक बलात्कार के मामले को लेकर पूरे देश में माहौल खड़ा कर दिया, मध्य प्रदेश में ऐसी चार बड़ी घटनाएं हो चुकी हैं जिसको लेकर congress ने पूरे प्रदेश में कोई भी सनसनी नहीं खड़ी कर सकी, न सवाल पैदा कर सकी।
हाँ।
जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता सवाल खड़े कर रहे हैं, क्या congress इस तरीके के सवाल खड़े कर पा रही है या लोगों के बीच में जाकर सवाल खड़े कर पा रही है? उनके लोग सिर्फ एक ही काम करते हैं कि वो मीडिया में आकर बयान दे देंगे, सोशल मीडिया में लिख देंगे, लेकिन घर घर दस्तक देने के नाम पर अभी भी उनका संगठन पीछे है। देखिए जिले में कार्यकारिणियां नहीं बनी दो दो साल से, वो कार्यकारिणी बिना कार्यकारिणी के चुनाव हो गए। जिला अध्यक्ष नियुक्त है लेकिन उनकी बॉडी नहीं बनी, महिला अध्यक्ष बन गया लेकिन उनकी बॉडी नहीं बनी, कई जगह ग्रामीण अध्यक्ष हैं लेकिन अध्यक्ष है कई जगह है ही नहीं। तो इस तरीके से congress का संगठन जो है अभी भी सुसप्त अवस्था में है।
यही बात तो समझ नहीं रहे ना कि वहां वो पन्ना प्रमुख को आ, भी उसको मोटिवेट करने के लिए अमित शाह बयान दे देते हैं, नरेंद्र मोदी बयान दे देते हैं, लेकिन यहां पर जिला अध्यक्ष लगातार छोड़ के जा रहे हैं, उनको congress के प्रवक्ता हमारी मेरी ही डिबेट में आकर कह देते हैं कि इतने निचले स्तर पर लोग जा रहे हैं कि आप इस पर चर्चा करेंगी।
जिस तरीके से सामने वाला यदि माइक्रो लेवल पे काम कर रहे हैं, माइक्रो लेवल पे काम कर रहे हैं।
खैर आलोक वत्स जी, जिस तरह से congress की तैयारियों को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, यहां पर यह भी कहा जा रहा है कि राहुल गांधी जिस तरह से न्याय यात्रा में लगे हुए हैं, उसको देखकर तो यह लग रहा है कि चुनाव की तैयारी 24 की नहीं कर रही है congress, 29 की कर रही है।
देखिए अपर्णा जी,
जो भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी माननीय राहुल गांधी जी ने, वो एक ऐसी यात्रा थी कि आज तक किसी भी राजनीतिक दल के किसी भी बड़े नेता
congress मुझे नहीं लगता है कि 2024 के चुनाव में बहुत
स्वदेश जी, स्वदेश जी, सवाल आलोक जी से है मेरा, मैं आऊंगी आपके पास।
2024 का चुनाव मुझे नहीं लगता है congress बहुत सीरियसली लड़ रही है,
ओ सॉरी, क्षमा कीजिए, क्षमा।
हम्म।
क्योंकि अगर वो सीरियस होकर लड़ती रहती तो जो इंडिगो इंडिया गठबंधन का जो हाल हुआ है वो ये हाल नहीं होता। तो लगातार उनमें टूटन होती जा रही है और देश में एक अच्छा संदेश नहीं गया। लोगों को ऐसा महसूस हो रहा है कि इनमें कोई दम नहीं है। अब ये खुद ही आपस में जब नहीं इकट्ठे हो पा रहे हैं तो ये देश को कहां से स्थिर सरकार दे पाएंगे। और चुनाव से पहले ही जब इतना डिफरेंसेस है इनके अंदर, तो चुनाव के बाद क्या होगा।
हम्म।
इनके मुकाबले एक कद्दावर नेता के रूप में नरेंद्र मोदी खड़े हैं और नरेंद्र मोदी जी ने जिस तरीके से अनेक कल्याणकारी योजनाओं से समाज के हर वर्ग को साधने की कोशिश की है, वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और तीसरी चीज जो अभी विगत कुछ महीनों से, कुछ सालों से एक दौर जो चला है कि अब अपर्णा जी किस दल का आदमी किस दल में चला जाएगा, कौन किससे मैरिज कर लेगा, कौन किसको डिवोर्स कर देगा, इसका बड़ा बड़ा पॉलिटिकल पंडित का भी अब बस की बात नहीं है।
हम्म। जी।
बिकॉज प्रिंसिपल, सुचिता, ऑनेस्टी, ये सब चीजें अब बैक सीट पे चली गई हैं। अब politics of convenience, politics of gain, मेरा, मैं इस पार्टी में आ जाऊं तो मेरा बेटा क्या बन जाएगा, मैं क्या बन जाऊंगा, वो ज्यादा मायने रख रही है। और जो ये हो रहा है, मैं देश की जनता से आपके प्रेस्टीजियस चैनल से अपील करूंगा कि ऐसे लोग जो पार्टी को तुरंत पाला बदलते हैं उनको जरूर सबक सिखाए अगर वो कहीं से टिकट लेके आते हैं।
हम्म।
देखिए आज चंडीगढ़ में जो हुआ वो एक बहुत बड़ा कलंक लगा है भारतीय जनता पार्टी के ऊपर।
ऐसी चीजों की पुनरावृत्ति ना हो, ये जनता के ऊपर भी डिपेंड करता है कि ऐसे लोग जो अपने
ये आपके प्रवक्ता हैं प्रवक्ता बीजेपी
गेन के लिए पाला बदल लेते हैं बगैर कुछ सोचे समझे, उनको सबक सिखाने का भी काम
कभी
तो विचारधारा विचारधारा बची ही नहीं है, आप ये कहना चाह रहे हैं।
जब तक नहीं करेगी।
स्वदेश शर्मा जी, आप कुछ कह रहे थे?
मैं मैं आपको बता रहा हूं अर्पणा जी, अगर इसी कदर चलता रहा तो ये जो मैनिफेस्टो लिख के लाते हैं इसका कोई मायने नहीं रह जाएगा।
जी हाँ,
जब मैनिफेस्टो के मुताबिक चलना ही नहीं है तो लिखने का फायदा क्या है?
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जी जी, ठीक है,
जब पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस करना है, जहां एक कहावत है बिहार में, जहां देखे खीर उधर गए फिर, जिधर देखा कि मेवा काट सकते हैं उधर ही चल दिए।
ठीक है। आपकी बात पर यश जी कुछ कहना चाह रहे हैं। यश जी
देखिए, मैं आलोक वत्स जी का बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। जिस भूमिका में है वो राजनीतिक विश्लेषक की, मेरे साथ कई बार वो नेता बीजेपी के रूप में, प्रवक्ता बीजेपी के रूप में डिबेट्स में आ चुके हैं। मुझे ये उम्मीद लग रही थी कि शायद वो पक्षपाती बात कहेंगे, लेकिन जो राजनीतिक विश्लेषक का भूमिका होनी चाहिए उन्होंने उस भूमिका को निभाया। मैं बहुत बहुत धन्यवाद और आदर करूंगा उनका कि पक्षपात नहीं किया उन्होंने। वो जिस पार्टी से आते हैं उसके पक्ष में भी बात नहीं की, जो निष्पक्ष बात होनी चाहिए वो बात उन्होंने रखी। और वाकई में आज विश्व सामाजिक न्याय दिवस है और विश्व सामाजिक न्याय दिवस में जिस तरीके के परिणाम कोर्ट की दखलंदाजी से आए हैं चंडीगढ़ के, ये एक बड़ा उदाहरण है कि देश में चुनाव के साथ किस तरीके से सत्ताधारी दल खिलवाड़ कर रहे हैं, नैतिकता को छोड़ करके और वोट के अधिकार को छीन रहे हैं। ये जनता के साथ में भी हो रहा है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने समय समय पर चुनाव आयोग को चुनौती दी है कि जो लोग जीवित हैं उनको मृत बता करके नाम काटे जा रहे हैं और सत्ताधारी दल को फायदा पहुंचाया जा रहा है।
हम्म, ठीक है। स्वदेश जी, आप भी कुछ ऐड करना चाहेंगे इस बात पर, तो मैं जाऊं धवले जी के पास।
देखिए, सच बात तो ये है कि आज जो विषय था निश्चित रूप से विश्व सामाजिक न्याय दिवस था और भारत जोड़ो न्याय यात्रा की अगुवाई माननीय राहुल गांधी जी कर रहे हैं और उन्होंने जिसके पहले जो यात्रा की थी वो भारत जोड़ो यात्रा थी। उसकी अपार सफलता इतनी थी कि पूरी भाजपा को बौखलाई हुई थी, घबराई हुई थी। उसमें उन्हें ताबड़तोड़ चुनाव में जो जो हरकतें की पूरे देश ने जाना इस बात को विधानसभा चुनाव में। हालांकि वो बात अलग है कि जितने विधानसभा चुनाव 2023 में हुए हैं उन राज्यों की अगर वोट की तुलना की जाए तो 11 लाख वोट congress को ज्यादा मिले हैं भारतीय जनता पार्टी से। अगर छह चुनाव हुए राज्यों के तो तीन सरकारें congress ने बनाई, तीन भाजपा ने बनाई, लेकिन भाजपा बढ़ा चढ़ा के इसको प्रस्तुत करने में बहुत आगे है, बहुत मास्टर है। एक महापौर के चुनाव के लिए इतनी बेईमानी करते हैं वो कि एक महापौर के चुनाव में बैठा अधिकारी vote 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 में निपटाता चला जा रहा है और माननीय सुप्रीम कोर्ट को उसमें हस्तक्षेप करना पड़ रहा है। तो हम कैसे उम्मीद करें कि इस महापंचायत के महा पर्व में कैसे ईमानदारी होगी, अब मैं, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है। हाँ, इतना मैं जरूर कहूंगा कि जनता जब खड़ी हो जाती है, बब्बर शेर जब खड़ा हो जाता है, तो समझ लीजिए आप कितनी भी गड़बड़ियां कर लीजिए, इतना अंतर आ जाएगा, इतना अंतर आ जाएगा कि सारी गड़बड़ियां फैल हो जाएंगी।
नहीं, बिल्कुल आपकी सारी बात सही, लेकिन मेरा सवाल स्वदेश जी यहाँ पर यह भी है ना कि सामने वाले की नाकामी से ही खुश होते रहेंगे या अपनी तरफ से भी यहाँ पर कुछ जोर दिखाया जाएगा congress की ओर से?
जो मैंने पहले कहा था कि अब जुट गया है इंडिया और लड़ेगा इंडिया और जीतेगा इंडिया। जी देखिए, हमारा असल में क्या है, जैसे अभी मेरे एक जो, जो बत्त साहब कह रहे थे कोई मुद्दा नहीं उठा रही है, तो जो ब्लास्ट हुआ उस ब्लास्ट के मुद्दे को जबरदस्त तरीके से congress ने उठाया। प्रदेश यूथ congress के अध्यक्ष डॉक्टर विक्रांत भूरिया को 3 दिन तक हिरासत में रखते हुए जेल भेजा गया। मैं समझता हूं ये अगर वो आवाज उठाते हैं हम तो हमें जेल में डाल दिया जाता है। पिछली बात करें पिछले दौर की, तो हमारे 7000 कार्यकर्ताओं पर मुकदमे ठोके गए। तो मुकदमा इसी के कमरे में बैठे हुए तो नहीं ठोके गए होंगे। जब हम जनता की लड़ाई लड़ रहे होंगे सड़क पर तभी हम पर मुकदमा लगे हैं। तो हमने मुद्दे हमेशा उठाए हैं, उन मुद्दों की लड़ाई लड़ी है और जनता देख रही है, जनता समझ रही है। इसलिए देखिए, प्रदेश का चुनाव अलग था, अब देश का चुनाव है, देश का युवा बेरोजगार है।
अरे लेकिन मुद्दों की लड़ाई तो कम ना, आप लोग तो आपस में लड़ते ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। खैर धवले जी, आपका कमेंट, बहुत गंभीर आरोप लग गए आप पर।
जी जी अपर्णा जी, मुझे लग रहा है मेरे समकक्ष जो दो, दोनों दल बैठे हैं, समाजवादी पार्टी और congress, ये तुष्टिकरण, परिवार और भ्रष्टाचार की जननी है, ये इस देश में अस्थिरता की भी जननी है। और ये आज दल ऐसे दल से प्रश्न पूछ रहे हैं जिसने विश्व विश्व में सबसे बड़ा राजनीतिक दल है और विपक्ष में रहने का जिसे बहुत ज्यादा अनुभव है। तो विपक्ष में रह के सशक्त विपक्षी भूमिका होती है, सड़क पे मुद्दे किस तरह से उठाए जाते हैं, ये भारतीय जनता पार्टी ने पूर्ववर्ती सरकारों के समय किया है। लेकिन आज सरकार में रहते हुए सरकार के जो काम है वो जनता तक के कैसे पहुंचाया जाए, ये भारतीय जनता पार्टी का अपने भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपने संगठन के माध्यम से कर रही है।
जो मिस कॉल आई उस मिस कॉल का ना तो व्यक्ति का पता ना फोन नंबर का पता, तो लोचा सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में हुआ है।
और मुझे लग रहा है यही आपत्ति है congress और समाजवादी पार्टी जैसे दलों को कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता जिस निस्वार्थ भाव से कार्य करता है और भारतीय जनता पार्टी के लिए मैंडेट इकट्ठा करता है, क्या ये परिवारवादी संगठन नहीं कर पाते?
तो ये आंकड़ों की बाजीगरी करके आभा मंडल जरूर बनाते हैं, लेकिन सच्चाई ये है, सच्चाई यही है कि जनता आपको पसंद नहीं कर रही है। आप अपने
ये इतने
सच्चाई ये है कि अगर आप
मुंह से मुहामत
विपक्ष में रहने के बाद भी
दोनों साथ साथ बोलेंगे तो
बनते रहिए, लेकिन
दस-दस वर्ष विपक्ष
कोई कोई भी किसी को पसंद नहीं करेगा।
जनता आपको 2024 में नकारेगी।
दस दस वर्ष विपक्ष में रहने के बाद भी आज भी देश की जनता का इन पे ऊपर विश्वास नहीं है। आज भी इन्हें वही मुद्दे उठाने पड़ रहे हैं जिन मुद्दों को लेकर ये बार बार चुनाव में जाते हैं।
अरे सत्ता, सत्ता, सत्ता की चाबी आपके पास है, विपक्ष से जनता उम्मीद करेगी क्या?
लेकिन देश की जनता, प्रदेश की जनता और समाजवादी पार्टी को तो उत्तर प्रदेश की जनता भी हर चुनाव में विपक्ष में बैठाने का काम करती है, लेकिन वास्तविकता से परे ये वही मुद्दे उठा रहे हैं जो बार बार उठा रहे हैं।
विपक्ष, विपक्ष, विपक्ष जब सत्ता में आ जाएगा तो देख लेना आपकी क्या माननीय प्रधानमंत्री महोदय कह चुके हैं, मुझे क्या है, मैं तो थैला
ठीक है
और आज आदरणीय
उठाऊंगा और चल दूंगा, तो
रविंद्र दुबे जी, एक
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व
वो चल देंगे।
फाइनल कमेंट आपसे।
में भारत का जो विश्व में मान बढ़ा है।
जी, अपन जो सवाल सत्ताधारी दल से होता है उसका जवाब देना, ये तो हमसे ही सवाल पूछने लगे।
ठीक है
तो भैया सरकार सत्ता छोड़ दीजिए, हम जवाब भी देंगे और आपको बता भी देंगे।
रविंद्र दुबे जी से फाइनल कमेंट सर। यश भारती जी एक मिनट।
भारतीय जनता पार्टी ये सोच रही है कि उसने 10 साल में कोई गलतियां नहीं करी है, तो ये उसकी वो है नाकामी छुपाने की बात कर रही है। मणिपुर पर कोई भी भारतीय जनता पार्टी इसको नहीं बोल रहे, उनके प्रधानमंत्री नहीं बोल रहे, उनके गृह मंत्री नहीं बोल रहे। पिछले दो महीने से लगातार मणिपुर जल रहा है, लेकिन ये congress की नाकामी है कि वो उसे जनता तक पहुंचाने में, जनता तक उसको जोड़ने में नाकाम रही है। जिस तरीके से एक घटना, एक तहसील की घटना है कलकत्ता की, पूरे देश को जोड़ दिया भारतीय जनता पार्टी ने कलकत्ता की घटना को लेकर।
सबसे पहले राहुल गांधी जी गए दुबे जी, सबसे पहले राहुल गांधी जी गए मणिपुर की महिलाओं से दुखिया दुखियारी महिलाओं से मिलने, congress ने उनसे
ठीक है, इतने समय था मेरे पास। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मध्य प्रदेश की महा डिबेट में शामिल होने के लिए। और मध्य प्रदेश की महा डिबेट में सवाल हमने तैयारियों को लेकर उठाए हैं कि किस तरह से जो bjp है वो हर तरह से हर स्तर पर तैयारी कर रही है, लेकिन congress का बिखराव उसकी तैयारियों को कहीं ना कहीं कमजोर करता हुआ नजर आ रहा है। और फिलहाल महा डिबेट में इतना ही मेरे साथ, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं, आप जुड़े रहिए।